भाई मैं ओमकार, आज हमेशा मैं आपको वीडियो दिखाता रहता हूँ, वीडियो में दिखाता रहता हूँ कि अलग अलग गाड़ियाँ, ये सारी खैर तो हमारी गाड़ी है तो एक वैन की टूर भी दिखाई थी, डिज़ायर की भी टूर दिखाई थी। तो आज के वीडियो में कुछ अलग धमाका होने वाला है, आज कुछ अलग ट्रेंड दिखाने वाला हूँ। आज के व्लॉग में ना गाड़ियों के साथ साथ हमारी गैरेज टूर भी होगी। यहाँ पे देख सकते हो जो हमेशा मैं व्लॉग में दिखाता रहता हूँ, ये गाड़ियाँ, ये जो वैन है मैंने दिखा, पहले पे वीडियो में दिखाई थी, पहले के व्लॉग में दिखाई थी, जो रिपेयर की थी मैंने सुजुकी के ऑथोराइज शोरूम से। तो ये है डिज़ायर और दूसरी है कार्बोरेट वैन जो अभी अभी तक मैंने, अभी तक मैंने इस कोई भी वीडियो में नहीं दिखाई। ये जो इंजन है ना, वो ये कार्बोरेट इंजन आता है, कोई M P F I petrol engine carburettor engine आता है, कोई इसे, इस इस गाड़ी में कोई ई सी एम वगैरह, कोई टूल किट वगैरह नहीं आता। ये पुरानी वाली वैन है हमारी। देखो कंडीशन, देखो कितनी मस्त कंडीशन में खड़ी है। 1995 का मॉडल है, मारुति ओमनी नाम के आना माना जाता था। ये लोगो देख सकते हो आप, ये मारुति का लोगो आता है, ये पुराने वाले ज़माने का लोगो है। ये सुजुकी लोगो लिख के नहीं आता था उस समय, क्योंकि सुजुकी और मारुति अलग हुआ करते थे। अभी पार्टनरशिप हुई हुई है, लेकिन ये पुराना वाला लोगो है। यहाँ पे कुछ इस तरह से ये पुरानी वाली वैन खड़ी है। यहाँ पे आप अपने, मैंने हर ब्लॉग में आपको डिज़ायर के इंटीरियर के बारे में और डिज़ायर के पूरे, मतलब मेरी डिज़ायर कैसी है, कैसे परफॉर्मेंस है और डिज़ायर लेने वाले बंदे कैसे चला सकते हैं इस गाड़ी को, मैंने पूरी गैरेज टूर सॉरी मैंने गाड़ी दिखाई थी पूरी। तो यहाँ पे ये गाड़ी खड़ी है। तो इस वक्त यहाँ पे जो वैन खड़ी है मेरी, जो हमेशा मैं आपको टेररिस्ट वैन, किडनैपर वैन के नाम से मशहूर फेमस ये ओमनी दिखाई थी, ये पुरानी वाली ओमनी जो फ़िल्मों में आया करती थी, से किडनैपर वैन के नाम से जानी थी, वो भी मैंने दिखाई थी। तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पे पार्किंग है इस गाड़ी की, डिज़ायर की यहाँ पे बीच में पार्किंग होती है और दूसरे कारपोरेट वैन की यहाँ पे पार्किंग होती है। तो तीनों वैन की आप सीक्वेंस देख सकते हो, दोनों वैन की सीक्वेंस देख सकते हो, बीच में डिज़ायर, बाकी के अदर अदर साइड में, अदर अदर साइड में दो दो वैन। तो यहाँ पे कुछ मेरा गैरेज टूर है खुद का, आ, मैं दिखाना चाहता हूँ। इस वीडियो के माध्यम से इंसिस्ट इंसिस्ट करना चाहता हूँ, इस वीडियो के माध्यम से दिखाना चाहता हूँ कि क्या कैसे आ, मैं लगाता हूँ गाड़ी, कैसे ओपन करता हूँ शेल्टर, कैसे चलाता हूँ ये गाड़ियाँ सब, कैसे रखता हूँ। ये वेल मेंटेन तीनों गाड़ियाँ है, आप ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ देख सकते हो, एकदम पूरा चमकाती हुई नज़र आ रही है। पहला पहले तो एक हम एक झलक देखते हैं इस गाड़ी की, तो ऐसे कुछ गैरेज टूर है। ये बड़ा सा गैरेज है, ये पतरा आता है ऊपर का, तो यहाँ पे कुछ चीरा वगैरह, ये पूरा मतलब अंडर कंस्ट्रक्शन है, कंप्लीट प्रोग्रेस नहीं हुआ है ये पूरा जो कंस्ट्रक्शन है वो यहाँ पे लेवल करनी बाकी है। तो पीछे ना इस गैरेज के ना बहुत जगह है, मतलब एक डिज़ायर तक गाड़ी ना आराम के साथ पीछे रह सकती है। अभी ये जो अनसेटल्ड रोड दिख रहा है दिख रहा है आपको इस वीडियो में, तो वो पूरे हुए नहीं है, मतलब पैचेस देख सकते हो, पत्थर वत्थर है, पत्थर वत्थर के निशान है, प्लेन सरफेस किया नहीं है, मतलब जो रेत होती है, कंकड़ होती है, उससे सीमेंट से वो प्लेन करते हैं। उसके बाद उसमें कोबा या फिर कोई फर्श वर्श डाली जाती है। और तीनों गाड़ियों के बीच ना इधर इतना गैप बनता है, मतलब एक डिज़ायर भी यहाँ तक आती भी है, मतलब डेढ़ डेढ़ मीटर तक आती भी है, या फिर पकड़ के चलो एक फीट इधर और आधे फीट इधर आती है, तो बीच में फिर भी गैप रहता है, बोनट ओपन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन वैन, भाई वैन पे, वैन तो एक तो लेंथ कम होती है वैन की डिज़ायर से, तो वैन इधर तक आ सकती है, बीच में रह सकती है, यहाँ पे गैप रह जाता है। और वहाँ पे बहुत गाड़ी, मतलब बाइक तो तीन या चार पार्क हो सकती है, इतना बड़ा गैरेज है। आप सरफेस गाड़ी के गैरेज का देख सकते हो। तो इस वीडियो में मैं सबसे पहले ये चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि गाड़ियाँ मेरी कैसे वेल मेंटेन है। सबसे पहले बात आती है इस वीडियो में इस वैन की, क्योंकि ये वैन मैंने आज तक कभी नहीं दिखाई दिखाई इस वीडियो में, क्योंकि ये पुरानी वाली वैन है और और हमने कैसे रखी है वो मैंने दिखाना चाहता हूँ इस वीडियो में। ये देखो वेल मेंटेन है भाई, ये दो बार इस वैन का काम हम कर चुके हैं। यहाँ पे रस्टिंग वस्टिंग हो ही चुका है, मतलब क्या ही करे यार, मतलब कितने साल 1995 से लेके अभी तक रखी हुई है, कितने मतलब सड़ वर्ड लगे हैं, फिर भी इतनी अच्छी मेंटेन की हुई है। दो बार खैर मैंने रिन्यू की हुई थी, दो बार पेंटेड है, और दो बार पेंटेड होने के बाद भी इतने ऐसे ऐसे हालत देख सकते हो। फिर यहाँ पर आती है बारी कुछ इस तरह से इसका इंटीरियर इंटीरियर है अंदर, आ, ऐसा सामान बिखरा विखरा पड़ा है। ये खैर ये ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल में काम आती है, ये कमर्शियल व्हीकल है भी, लेकिन ये इधर उधर सामान बक्से वगैरह उठाना हो तो ये गांव में, रूरल एरिया में ये काम आती है हमारे, क्योंकि फटाक से कोई भी काम, कोई भी चीज़ हो, कोई भी गंदी भी चीज़ हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, डालो चलते बनो। और ये जो वैन आप देख रहे हो ये वैन ज़्यादातर पैसेंजर व्हीकल है। पांच बंदे ना इस डिज़ायर में बैठ नहीं सकते, कितनी भी कर लो पांच बंदे आराम के साथ नहीं बैठ सकते, चार बंदे बैठ सकते हैं, लेकिन पांचवा बंदा बिठाया जा सकता है, लेकिन लॉन्ग जर्नी नहीं हो सकती इस गाड़ी में। इस ऐसी कुछ डिज़ायर है, इसलिए हमने वैन ली, क्योंकि वैन में क्या होता है दस ग्यारह पैसेंजर आराम के साथ बैठ सकते हैं। आ, मतलब बहुत भीड़ करनी हो, इधर उधर जाना हो तो ग्यारह अगर आ, बोलते हो ग्यारह लोग, मतलब कम फिजिक वाले, छोटे पतले वगैरह, पतले दुबले ऐसे अगर डाल देते हो अंदर तो ग्यारह बारह आराम के साथ सामान के साथ उठाती है। लेकिन आठ पैसेंजर आठ पैसेंजर की, आठ पैसेंजर का व्हीकल है, आठ लोग परफेक्टली इस गाड़ी से, गाड़ी के साथ ट्रैवल कर सकते हैं। फ़िलहाल कुछ ये लॉक्ड है, खैर मैंने एक चाबी तो मैं खैर गाड़ी में रख रखता हूँ, क्योंकि ये गांव का एरिया है, रूरल एरिया है, ज़्यादातर कोई कोई आता नहीं, लेकिन डिज़ायर में हमेशा मैं लॉक रखता हूँ, क्योंकि ये गाड़ी जो इतनी प्रीमियम दिखती है ना, तो लॉक करनी ही पड़ती है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से डिज़ायर पार्क है, आप देख सकते हो। तो सबसे पहले मैं ये गाड़ी दिखाना चाहूँगा इस वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो में ना मैंने कभी पुरानी वाली जो वैन है वो कभी नहीं दिखाई, ये मैं दिखाना चाहूँगा। पहले सबसे पहले मैंने ये दरवाज़ा ओपन किया, ये डोर ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से पुराना वाला इंटीरियर आता है। भाई देख लो क्या गजब लग रहा है, मतलब कितना फिट फिनिशिंग के साथ वेल डिज़ाइन उस ज़माने में किया हुआ था। सिंपल बट स्वीट को सिंपल बट स्वीट कोई भी ऐसी ऐसी चीज़ नहीं कि ओवर रिएक्ट कर रही है फिर कोई सेंसर वाली चीज़ है, सब मैन्युअली आता था। और ये जो एसी है ना बॉस, ये आधे टन का एसी हमने थर्ड पार्टी वाला उस टाइम में लगाया था, वो अभी कभी भी नहीं, कहीं भी नहीं मिलता क्योंकि ये बंद हो चुका है। और इसका जो ब्लोअर है ना भाई, मतलब गाड़ी ऑन करने पर भी आ, आ, ये ब्लोअर ऑन होता है। और हमेशा अभी तो एसी के खैर गैस नहीं है क्योंकि पुरानी वाली हो गई ये गाड़ी, तो बहुत ये उसको तो गैस तो अभी रहा नहीं। गैस की जो जो वायर होती है वो भी कट गई। एसी के गैस की बात कर रहा हूँ। खैर गाड़ी ये अगर मैं बता दूँ ना, ये गाड़ी पेट्रोल पे नहीं चलती है, पेट्रोल का फ्यूल इंजेक्टर ख़राब हो चुका है, गाड़ी गैस पे चलती है और अभी भी एक स्टार्ट पे स्टार्ट हो जाती है। कभी भी स्टार्ट करो एक स्टार्ट पे स्टार्ट हो जाती है। ऐसे कुछ तरह से ओ आर वी एम है, यहाँ पे कुछ I R V M है, यहाँ पे इंटीरियर से ऐसा मतलब पूरा मतलब जा चुका है, कापड़ कपड़ा वगैरह ऐसा नीचे आ चुके हैं, ऐसी हालत है। लेकिन गाड़ी कभी भी जाओ इतनी मतलब ताकत है ना, पर्सनली मैं बताता हूँ गाड़ी में। खैर मैं तो गाड़ी के बाहर आता हूँ और बताता हूँ क्योंकि अंदर एकदम पैक है ना, तो एक पतरे के पतरा होने के कारण ना तपता है और ह्यूमिडिटी फील होती है, तो मैं बाहर आ जाता हूँ। तो मैं बाहर आ गया। खैर ये मैंने तो थर्ड पार्टी वाला कोई कैरियर लगाया हुआ है जो इस वैन का था, ये बेंड हो चुका है टोटल, क्योंकि इसमें ना वेट डाल के डाल के ना वेट डाल डाल के पूरा मतलब वेट डिस्ट्रीब्यूशन नहीं रहा, वो बीच में कोई रॉड होने ना करना वैसे बेंड हो गया वो, तो कराना है ठीक, लेकिन टाइम नहीं मिलता तो इसलिए नहीं कराया। और अभी मैं ख़ास चीज़ उस वैन के साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ जो इस वीडियो में होने वाली है। ये जो वैन है ना, ये पर्सनली मेरे को एक चाबी लेने दो, ये तो खैर मेरे पास डिज़ायर की चाबी है, ये वैन की नहीं है। यहाँ पे सिंपल सी डिज़ायर की लॉक अनलॉक बटन आते हैं, लॉक करो ऐसे ब्लिंक होते हैं। खैर आप देख सकते हो, अनलॉक करो दो बार ब्लिंक होते हैं। मैंने जो आवाज़ था पुक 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 वाला जो आप ब्लिंकिंग वाला आवाज़ सुनते हो वो निकाल के रखा है, बंद करके रखा है, वो साइलेंस जो आवाज़ आती है वो वो जो नॉइज़ बंद करके रखा है मैंने, वो उसमें सिस्टम होती है, तो मैंने लॉक कर दी गाड़ी, ये लॉक हो गई। अब ये मैं मैंने चाबी है ना मेरे खुद खुद के पॉकेट में रखता हूँ, यहाँ पे पॉकेट मैंने मेरा डाल दी। तो यहाँ पे कुछ ग्लॉसी ऐसी दिखने वाली वैन है क्योंकि ये पॉलिश रबर पॉलिश की गई है, टेफ्लॉन कोट किया गया है, इंजन कोट डाला दिया गया है इस नीचे आप देख सकते हो पूरा काला इंजन कोट होता है ना वो मार जाए, क्योंकि यहाँ पे रस्टिंग बहुत होता है, समुंदर पास ही है। तो ये देख सकते हो आप नीचे जो गाड़ी के नीचे जो जो मशीन्स है वो मशीन के पूरा ब्लैक कर दिया है। पहले इधर अभी ये देखो पत्थर वत्थर डाल दिए, ऐसे जाने में भी तकलीफ होती है क्योंकि तीन गाड़ियाँ तो पार्क होती है, लेकिन ये काम अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये काम होना बाकी है, तो मैं फ़िलहाल ऐसे जाने में तकलीफ होती है। तो ये मैं अंदर जाता हूँ इस वैन के, एक हमेशा दरवाज़ा खुला रहता है तो मैं गेट खोल लेता हूँ पहले। तो गेट खोलने के बाद ये गेट खोला मैंने गेट अंदर कुछ इस तरह से इंटीरियर आता है। और पुरानी वाली वैन से जब नई वाली वैन अगर मैं कंपेयर करता हूँ ना तो ये ब्लैक फिनिशिंग और थोड़ी सी ब्लूइश फिनिशिंग आप देख सकते हो। थोड़ा मतलब चेंज होता है ना, जब जब माहौल ही पहले ऐसा था 2000 में क्या था 2012 में क्या हुआ 2021 में क्या चल रहा है, वैसे ही करिए फूल हमेशा सामने ही रखते हैं गणपति बापा के तो हमेशा इधर उधर होता ही रहता है। तो खैर मैं बताने वाला था, ये इंटीरियर चेंज हुआ। तो आप डिफरेंस देख सकते हो, पहले मैंने वो उस वैन का वैन दिखाई थी इंटीरियर और ये इंटीरियर भाई चेंज हुआ, ये बॉटल होल्डर इधर रहा, उधर बॉटल होल्डर कोई नहीं है उस टाइम क्या ही मतलब इतनी आइडिया आएँगी। यहाँ पे गैस चौक है, उस इंजन उस वैन में भी लोवाटो कंपनी का गैस चौक है, यहाँ पे भी लोवाटो कंपनी का गैस चौक है, वो ऑटोमेटिकली पेट्रोल और गैस में कन्वर्ट करता रहता है। मान लो कोई गैस में आपके व्हीकल में अगर आप गाड़ी गाड़ी चल रही है तो अगर गैस में गैस में है गाड़ी और एलपीजी अगर ख़त्म हो गया आपका तो ऑटोमेटिकली पेट्रोल में शिफ्ट कर देती है। वैसे ये सीट कवर वगैरह सब ये थर्ड पार्टी वाला लगाया गया था और ये वैन कुछ इस तरह से आती थी आती है और वो वैन इस तरह से कुछ आती थी। लेकिन ज़माना बदल गया, चेंज हो गया, इंटीरियर चेंज हो गया, डिज़ाइन लैंग्वेज डायनामिक्स चेंज हो गए, तो ऐसे कुछ है। तो अभी तो वैन ही डिसकंटिन्यू कर दी। खैर तो इस गाड़ी से बाद ना मैं डिज़ायर की टूर करा देता हूँ आपको। तो मैं इस गाड़ी से बाहर आ रहा हूँ, तो ये कंजस्टेड का एरिया होने के कारण ना जाने में तकलीफ़ होती है। ये मैं दरवाज़ा दरवाज़ा बंद कर लेता हूँ। खैर यहाँ पे इंडिकेशन इंडिकेशन प्लेसमेंट आप देख, इंडिकेटर प्लेसमेंट देख सकते हो आप, ऐसे बड़े से आते हैं। तो इस तरह से कुछ हमारा गैरेज यहाँ पे सेट है। बहुत ऊंचा है, आप ऊंचाई देख सकते हो, उसकी विड्थ भी ज़्यादा है, लेंथ भी ज़्यादा है। चौदह फुट हमने गैरेज रखा था, कुछ इस तरह से ऊपर आता है। ये तीनों गाड़ियाँ एक क्यू के साथ आप वेल प्रोपोर्शनल देख सकते हो, जो साइड बाय साइड खड़ी है। ये वैन खैर मैंने बीच में ओपन की थी, अभी मैं डिज़ायर में दिखाता हूँ आप। So well this is the Dzire की यहाँ पे लॉक है, यहाँ पे अनलॉक है, यहाँ पे मैंने अनलॉक कर दिया, यहाँ पे गाड़ी अनलॉक होगी। मैं अभी अनलॉक होने के बाद अब गेट में चेक इन कर सकते हैं, गाड़ी के डोर खोल के चेक इन कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ बंद ओ आर यू एम है, क्लोज्ड ओ आर यू एम है। यहाँ पे ग्रैब हैंडल है ओपन करने के लिए, यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे इंडिकेशन देखो आ गया गाड़ी का, अगर आप रिफ्लेक्शन हो रहा है दिख रहा होगा तो यहाँ पे इंडिकेशन रेड कलर का आ गया कि दरवाज़ा आपका डोर डोर ड्राइवर साइड का दरवाज़ा ओपन है। मैंने गेट खोल दिया, कुछ इस तरह से इंटीरियर आता है और ओपन डोर लाइट की इंडिकेशन चालू हो गए। यहाँ पे कुछ इस तरह से स्टीयरिंग व्हील है, रैप किया गया और लेदर रैप फिनिशिंग के साथ पियानो ब्लैक फिनिशिंग गियर है। और इस तरह से कुछ मेरा इंटीरियर आता है डिज़ायर का, और अंदर मस्त लगता है और मतलब बैठने में, गाड़ी चलाने में। और ये गाड़ी ठंडी रहती है हमेशा, क्योंकि गाड़ी चलाने के बाद ना जब आप पार्क करते हो तो एसी तो खैर होता है, मैं और मैं ऐसा बंदा हूँ, ऐसे ह्यूमिड क्लाइमेट में कौन ही मतलब बंद एसी करके चलता है भाई। तो चारों शीशे बंद होने के कारण ना गर्मी तो रहती है, लेकिन इधर ना पूरी साइड आप देख सकते हो। ये ये खैर अभी विंडशील्ड है, विंडशील्ड के बाहर मैं दिखाना चाहता हूँ, बाद में ही दिखाऊंगा। तो ये मैं टॉपिक में आता हूँ। ये चारों विंडो में बंद करके ही गाड़ी चलाता हूँ हमेशा, और एसी तो चालू रहता है, इसलिए ये गाड़ी में ना इतना गर्मी नहीं होती।
मान लो ये आउटडोर में होती धूप में तो गर्मी हो जाती, लेकिन इंडोर में होने के कारण इतनी गर्मी नहीं होती, ऊपर पतरा होने के बावजूद भी। विस वेल इस इस गाड़ी को A B S A B D traction control तो नहीं आता है, लेकिन ए बी एस और ई बी डी मैंडेटरी कर दी है गवर्नमेंट ने। और यहाँ पे कुछ S R S air bags आते हैं, यहाँ पे उस तरह से कुछ स्टेयरिंग व्हील है, इंफोटेनमेंट सिस्टम है, ओ आर वी एम है। यहाँ पे गणेश जी देख सकते हो आप, इतने मस्त तरीके से नज़र आ रहे हैं, इतने सुंदर तरीके से दिख रहे हैं। तो यहाँ पे गणेश बाप्पा है, यहाँ पे फूल नहीं मैंने खैर चढ़ाया, फूल मिलते भी कहाँ है। यहाँ पे इंटीरियर ए सी विंड्स है, यहाँ पे कुछ ऐसे wooden finishing, fake wood finishing के साथ ऐसे कुछ इंटीरियर आता है और स्ट्राइप आता है। यहाँ पे बेज कलर, ब्लैक और बेज कलर का कॉम्बिनेशन है। मेंटेनेंस करना भाई बहुत मुश्किल है इस गाड़ी, क्योंकि बेज कलर आप जानते हैं, खैर बेज कलर में एक बार गंदे तरीके से, मतलब गंदे कपड़े डाल के कोई बैठ भी गया मिस्त्री विस्त्री, तो मिस्त्री की पूरी कपड़ों में जो धब्बे होते हैं ना वो लगते ही लगते हैं, क्योंकि पूरा बेस है यार। ये मैं बाहर आ गया इस गाड़ी के, मैं बाहर आता हूँ गाड़ी के, ये गेट मैंने बंद बंद कर लिया। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से रेडियो एंटीना आता है, क्या गजब लगती है भाई जब गाड़ी, जब आप बाहर आते हो, अंदर जाते हो, पार्क करते हो। तो ये खेल की है, मैंने लॉक सिंपल सी कर दी, गाड़ी लॉक हो गई। ये देखो ब्लिंक आप देख सकते हो, मैं गैरेज के बाहर आ गया तो मैंने लॉक कर दी, ये लॉक हो गई। खैर अब लास्ट में बारी आती है इस वैन की, जो पुरानी वाली किडनैपर वैन थी, मतलब पुरानी फिल्मों में जो पुरानी वाली जो गोल हेडलाइट वाली, गोल मोटल हेडलाइट वाली आया करती थी, उससे ऊपर का मॉडल है ये। तो ये आप देख सकते हो सीट की हालत क्या हो चुकी हो रखी है, ये पूरे तकिए वकिए पड़े हैं, चूहे वूहे बहुत आते हैं गाड़ी में, नीचे वगैरह बड़ी गंदगी बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे मैं ज़्यादा वीडियो नहीं करता क्योंकि अंदर ना थोड़ी थोड़ा डार्क है, तो डार्क में तो खैर आपको जानते हैं व्लॉग करने में तकलीफ होती है, तो मैं बाहर आ जाता हूँ। यहाँ पे स्लाइडिंग डोर्स है, तो स्लाइडिंग डोर मैं बंद कर लेता हूँ। खैर ये तो बंद ही नहीं होता यार, जोर लगाना पड़ता है काफ़ी, तभी मशक्क़त करनी पड़ती है, तभी जाके बंद होता है। अभी जाके बंद हो गया, क्योंकि पुराना वाला जो फील है ना, रेट्रोइश फील है ना, इस गाड़ी में बरकरार है। तो फ़िलहाल इस वीडियो में अभी एंड करते हैं, क्योंकि इतना ही मुझे इस वीडियो के माध्यम से इतना ही दिखाना था कि गैरेज मेरा कैसा है और गैरेज में जो ब्लॉग में गाड़ियाँ डालता रहता हूँ वो गाड़ी कैसे अपने गैरेज में सोती है स्पेशली। तो फ़िलहाल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच.